तो ये एक jeeadvanced का क्वेश्चन है जिसमें दो बीट दे रखे हैं, दोनों को, एक को रिंग के अबाउट फिक्स कर रखा है, दूसरे को इसी के ऊपर छोड़ रखा है। बोला है कि अगर ये सिंपल हार्मोनिक मोशन करता है तो बताओ कि एंगुलर फ्रीक्वेंसी क्या होगी। ठीक है, अब देखो ये क्वेश्चन बहुत ही आसान है। सेंटर के अबाउट अगर टॉर्क देखोगे, स्टार्टिंग में क्या है भाई, torque about centre, torque about centre point को वो मान लेता हूँ, torque about centre, torque about centre क्या है, this is equals to zero है। क्यों भाई, कि इन दोनों के बीच में इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स लग रहा है, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स क्या लगेगा, ये दोनों के बीच में आपको पता है रिपल्सिव फोर्स लगेगा, फोर्स की वैल्यू इधर आएगी एफ सी आएगा, वैसे ही इस पर कितना लगेगा, इधर एफ सी लगेगा। ये दोनों फोर्स एक दूसरे को क्या कर देंगे, कैंसिल कर देंगे, और इसकी वजह से सेंटर के अबाउट टॉर्क भी जीरो होगा क्योंकि दोनों फोर्सेज सेंटर से ही पास हो रहे हैं। अब क्या करता हूँ मैं, इस चार्ज को डिस्प्लेस कर देता हूँ, ये जो ए पॉइंट है इसको थोड़ा डिस्प्लेस कर देता हूँ। आप लोगों को पता होगा कि डिस्प्लेस करते हैं जब भी हमें टाइम पीरियड ऑफ ऑसिलेशन निकालना होता है। तो मान लो यहाँ पे ये डिस्प्लेस करके इस पॉइंट पे लेके आया, अब यहाँ पे आपका एक चार्ज आ गया भाई। अब ध्यान से सुनो, इनके बीच में रिपल्सिव फोर्स है तो रिपल्सिव फोर्स क्या आएगा, इधर के तरफ आएगा, ये भी कितना हो जाएगा, अगेन एफ सी हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट क्या है, जब ये चार्ज को यहाँ पे देखोगे ध्यान से तो चार्ज के ऊपर एक नॉर्मल फोर्स आएगा टुवर्ड्स the centre. क्या आने वाला है, normal force towards the centre आने वाला है। अब इस नॉर्मल को थोड़ा सा एक्सटेंड करोगे ऐसे, क्योंकि अपने को एंगल्स निकालने हैं, तो आपको एक चीज़ रियलाइज होगा कि मैं इस एंगल को अगर मानता हूँ थीटा, तो ये एंगल आपका कितना हो जाएगा भाई, theta by two, theta by two. जिनको ये पता नहीं है उनको ये चीज़ पता होना चाहिए कि ये एंगल कैसे आता है। तो हमें पता है कि exterior angle is equals to sum of interior angles, और किसी भी सर्कल के अंदर ये जो एंगल्स होते हैं दोनों इक्वल होते हैं क्योंकि ये दो रेडियस है। ठीक है, अब एफ सी के बारे में अगर ध्यान से सुनो तो ये क्या कितना एंगल है, ये भी एंगल कितना हो जाएगा, theta by two, theta by two हो गया। अब एफ सी का मैं दो कंपोनेंट ले सकता हूँ, इधर आएगा F C cos theta by two और इधर आपके पास आ जाएगा F C sine theta by two, F C sine theta by two. अब अगर ध्यान से देखो तो अबाउट सेंटर, क्या बोल रहा हूँ मैं, अबाउट सेंटर देखोगे तो अबाउट सेंटर क्या हो रहा है भाई, अबाउट सेंटर जो है टॉर्क आपके पास आ रहा है because of F C sine theta. ठीक है, about centre there is a torque, there is torque due to F C sine theta by two. F C cos theta by two के वजह से तो टॉर्क जीरो हो जाएगा क्योंकि ये फोर्स सेंटर से ही पास हो रहा है। अब मैं वो टॉर्क लिखना चाहूँ तो हमें सबको पता है कि टॉर्क की वैल्यू क्या होती है। टॉर्क की वैल्यू सिंपल सा होती है, फोर्स इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस। अब फोर्स क्या है भाई, perpendicular force F C sine theta by two into distance कितना है सेंटर से, आर। ठीक है, अब एक बात आपको ध्यान रखो कि इसमें हो क्या रहा है, एफ सी साइन थीटा वापस ए पॉइंट की तरफ इसको लाने की कोशिश कर रहा है, यानी ये जो टॉर्क आया है that torque, torque, torque को क्या बोलते हैं अपन, रिस्टोरिंग टॉर्क बोलते हैं इसको। क्या बोलते हैं, रिस्टोरिंग टॉर्क बोलते हैं, ठीक है। अच्छा, अब सवाल ये रेज होता है कि भाई ये बताओ कि ये F C sine theta by two into R तो समझ में आ गया, एफ सी की वैल्यू कैसे निकालनी है, तो ये भी बहुत ही आसान काम है। ध्यान से सुनो, अगर रेडियस are है तो आर यहाँ से आप एक परपेंडिकुलर डाल सकते हो, आराम से डाल सकते हो। तो ये अगर रेडियस are है तो ये लेंथ कितना हो जाएगा, R cos theta by two. वैसे ही ये भी रेडियस क्या हो जाएगा, R cos theta by two. तो टोटल लेंथ कितना हो जाएगा, two R cos theta by two. तो फोर्स क्या हो जाएगा, K Q square divided by two R cos theta by two to the whole square. तो यहाँ से आपका आंसर क्या आ गया, यहाँ से आंसर जो भी आए इसको बाद में देख लेंगे। अब अपने को टॉर्क इक्वल्स टू क्या होता है, I into alpha, I into alpha. Force की वैल्यू क्या आएगी, K Q square divided by आपके पास आ जाएगा two R cos theta by two का whole square into sine theta by two into R, ठीक है। अच्छा, टॉर्क, टॉर्क तो सही है, मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या होगा भाई, तो सेंटर के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया जो हो जाएगा, एक मास एम है जो कि आर डिस्टेंस पे है, तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया हो गया आपका I equals to M R square. तो अल्फा की वैल्यू क्या आएगी, K Q square divided by M R square into two R cos theta by two का होल स्क्वायर। अच्छा, और यहाँ पे लिखो sine theta by two into R. अपने को पता है कि इसमें क्या है, theta is very small, theta कितना है भाई, वेरी स्मॉल है। और थीटा वेरी स्मॉल तो थीटा की वैल्यू अगर स्मॉल है तो अपने को पता है कि साइन थीटा को मैं मान सकता हूँ साइन थीटा बाई टू, ये हो जाएगा almost equals to theta by two and cos theta by two की वैल्यू क्या हो जाएगी, लगभग लगभग वन हो जाएगी। पता है कॉस थीटा बहुत स्मॉल होता है तो वैल्यू क्या आती है, वन। अब क्या करो, इसको रिप्लेस करो तो अल्फा की वैल्यू आएगी K Q square divided by M R square into cos तो वन हो गया, तो टू are का स्क्वायर क्या आता है, four square, and sine theta by two का वैल्यू क्या आता है भाई, theta by two into R. अब क्या करना है अपने को, इस आ-, एक आर से एक आर को कैंसिल कर दो, तो you will get K Q square divided by four M R cube into theta by two. अब समझने वाली बात है, के की value one by four pi epsilon naught रखो तो क्या आएगा, four pi epsilon naught into four M R cube into theta divide by two. तो ये आ गया आपके पास Q square divide by फोर फोर जा sixteen, thirty two pi epsilon naught M R cube into theta. अगर किसी को basic of S S M आता है तो जब भी अल्फ़ा इक्वल्स टू कुछ माइनस ओमेगा स्क्वायर थीटा आता है तो ये क्या होता है, सिंपल हार्मोनिक मोशन, ठीक है। ये टॉर्क भी रिस्टोरिंग है, इसका मतलब अल्फ़ा निगेटिव ही आया है। तो मैं इससे कंपेयर करूंगा तो ओमेगा स्क्वायर की वैल्यू क्या आ जाएगी मेरे पास, जो भी थीटा के साथ चिपका हुआ है वही ओमेगा स्क्वायर आया, that is Q square by thirty two pi epsilon naught M R cube, ठीक है। तो ये आपका ओमेगा स्क्वायर आया। अब देखते हैं कि भाई ये ऑप्शन में दे रखा है क्या, तो ये आपके ऑप्शन में कौन से में दे रखा है, बी ऑप्शन में दे रखा है, तो यही आपका आंसर हो गया। उम्मीद है आपको ये बात समझ में आ गई होगी, ठीक है। Thank you.